तो गाइज़ जैसे कि आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पर अपना जो कंप्यूटर है वो अपने मोबाइल में एक्सेस कर लिया है। जो भी चीज़ मैं इसमें मोबाइल से ओपन करूँगा वो कंप्यूटर में ओपन हो रही है। जो भी मेरे लैपटॉप है या को, आपका कोई भी हो, लैपटॉप हो या कंप्यूटर हो, कुछ भी हो, आप अपने मोबाइल में आसानी से एक्सेस कर पाएंगे। जो कुछ भी आपको ओपन करना है, यहाँ पर आपका माउस भी दिया जाएगा, यहाँ पर आपको अलग से माउस लगाने की जरूरत नहीं है। यहाँ पर राइट क्लिक और लेफ्ट क्लिक सब है। आप जैसे लेफ्ट क्लिक पर क्लिक करेंगे, जो से भी कुछ भी ओपन करना चाहते हैं वो आसानी से इसी तरीके से ओपन कर पाएंगे। एक एक स्टेप मैं आपको बताऊंगा, आप अगर इस स्टेप को फॉलो करेंगे तो आप अच्छी तरीके से यहाँ पे अपने मोबाइल में अपने कंप्यूटर को एक्सेस कर पाएंगे। क्योंकि फ्रेंड्स होता यह है कि कभी-कभी हमारा आ, मतलब किसी की बंदे की प्रॉब्लम सॉल्व करनी हो या कुछ हमें बताना हो, उसको प्रॉब्लम सॉल्व करनी हो, हमें उसके लिए या तो वीडियो कॉल करवाइए, वीडियो कॉल के जरिए हम बताते रहते हैं, लेकिन हम उसका कंप्यूटर ही खुद आ, उसके कंप्यूटर की खुद ही प्रॉब्लम सॉल्व कर पाएंगे इस जो मैं मेथड बताने वाला हूँ उस मेथड के ज़रिए। तो फ्रेंड चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि आपको यहाँ पे एक मोबाइल में एप्लीकेशन डाउनलोड करनी होगी, ठीक है फ्रेंड्स। और जो मोबाइल में एप्लीकेशन होगी वही आपकी पीसी में भी होनी चाहिए, जब भी वो अटैच कर पाते हैं। मैं पहले आपको उस एप्लीकेशन का नाम बताता हूँ। उस एप्लीकेशन का नाम बहुत ही सिंपल है, आप इसको प्ले स्टोर पर टाइप करिए, वो सबसे ऊपर ही आ जाएगा। इस एप्लीकेशन का नाम है A W E S U N, awesun. आप इसको टाइप करेंगे, जैसे ए डब्ल्यू ई टाइप करेंगे तो आपके जो सजेशन में है यहाँ पे आ भी सकता है, ठीक है फ्रेंड्स। नहीं आए तो आप उसका पूरा नाम डालिए, जैसे कि मेरा पहले सर्चेज था इसमें आ चुका है A W E S U N. आप इसका लोगो भी देख सकते हैं, ये वाला है एप्लीकेशन है। मैंने आपका समय बचाने के लिए यहाँ पे ऑलरेडी डाउनलोड कर लिया था A W E S U N remote desktop. यहाँ पे आपको सिंपली ओपन कर लेना है। जैसे आपका इंस्टॉल हो जाए उसके बाद ओपन करने के बाद आपका कुछ इस टाइप से इंटरफेस रहेगा। इंटरफेस के बाद आपको इसको स्लाइड करना है। स्लाइड करने के बाद यहाँ पे स्टार्ट रिमोट कंट्रोल ये वाला ऑप्शन आएगा आपको रेड कलर में। स्टार्ट रिमोट कंट्रोल पे आपको सिंपली क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे मांगेगा लॉग इन टू अकाउंट। आपका कुछ अकाउंट तो है नहीं इसमें, तो इसीलिए आपको सबसे पहले यहाँ पे ऊपर की साइड देख रहे होंगे रजिस्टर वाले ऑप्शन पे यहाँ पे क्लिक करना है। रजिस्टर वाले ऑप्शन पे यहाँ पे ईमेल डालना है, ईमेल आईडी डालनी है अपनी, और यहाँ पे वेरिफिकेशन कोड आएगा। वेरिफिकेशन कोड ईमेल आईडी पे वेरीफाई करिए। उसके बाद पासवर्ड चूज़ करिए। पासवर्ड चूज़ करने के बाद अपना नाम डालिए, जो भी आपका यूनिक नेम है वो नाम डाल दीजिए। पासवर्ड आपका वैसे रहना चाहिए जब एक अक्षर कैपिटल और उसके बाद वन टू थ्री और छोटे छोटे लिखने के बाद मतलब सब चीज़ जो पासवर्ड लिखते हैं वो। उसके बाद आपको इसको सिंपली लॉगिन कर लेना है। लॉगिन करने के बाद आपका कुछ इस टाइप से इंटरफेस रहेगा। यहाँ पे कनेक्ट का बटन ये नीचे की साइड देख पा रहे होंगे, कनेक्ट का बटन आएगा। अब कनेक्ट के बटन में यहाँ पे मांगता है control your remote device, enter remote device ID. ठीक है फ्रेंड्स, यहाँ पे एंटर रिमोट डिवाइस आईडी ये वाला आपको ऑप्शन दिख रहा है। अब ये वाली रिमोट डिवाइस आईडी क्या डालनी है वो मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहले आपको अपने पीसी में जाना है। पीसी में भी ये वाली एप्लीकेशन आपको डाउनलोड करनी है। डाउनलोड करने के लिए आपको सिंपली यहाँ पे गूगल क्रोम ओपन करना है। जैसे कि मैं यहाँ पे गूगल क्रोम ओपन करता हूँ, यहाँ पे भी आपको टाइप कर देना है डाउनलोड।
Download A W E S U N, तो इसकी वेबसाइट सबसे ऊपर आ जाएगी। जैसे मैं यहाँ पे लिख देता हूँ download A W E S U N. मैं इसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं Android A W E S U N for window ten, ये विंडो टेन के लिए मैं अपने डाउनलोड कर रहा हूँ। उसके बाद सबसे ऊपर वाला लिंक आएगा यहाँ पे, उस पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही आप उस पर क्लिक करेंगे तो आपका कुछ इस टाइप से इंटरफेस खुलेगा। आपको स्क्रॉल डाउन करना है। नीचे की साइड एक दो ऑप्शन आते हैं, एक तो बत्तीस बिट के लिए, चौंसठ बिट के लिए। आपकी जो सी विंडो हो वो आप सेलेक्ट कर लीजिए। मेरी चौंसठ बिट की विंडो है, मैं यहाँ पे चौंसठ बिट वाले पे सेलेक्ट करूँगा तो मेरी जो डाउनलोडिंग है वो स्टार्ट हो जाएगी। ठीक है फ्रेंड्स, अब यहाँ पे डाउनलोड होने के बाद वही नॉर्मल प्रोसेस, राइट क्लिक करके ओपन करिए या फिर ओपन करिए। उसके बाद इंस्टॉल, जैसे अदर एप्लीकेशन कोई भी एप्लीकेशन करते हैं वो इंस्टॉल आप कर लीजिए। इसका ज़्यादा मैं टाइम वेस्ट नहीं करूँगा, बहुत ही सिंपल प्रोसेस है इंस्टॉल करने का, तो सब आप जानते ही होंगे। अब इंस्टॉल करने के बाद आप जैसे ही इसको ओपन करेंगे, मैं यहाँ पर इसको ओपन करता हूँ, ये आपको ओपन करना है। यहाँ पे देख सकते हैं ये ओपन का ऑप्शन आ रहा है, ओपन डबल क्लिक कर दीजिए या फिर आपको राइट क्लिक करके ओपन कर लीजिए। ओपन करने के बाद आपका कुछ इस टाइप से इंटरफेस आएगा। यहाँ पे आपको अपनी सबसे पहले जो आपने आईडी, जीमेल आईडी डाली थी वो डाल के आप यहाँ पे लॉगिन कर दीजिए। लॉगिन और पासवर्ड आपका जो सभी आपने डाला था पासवर्ड, ठीक है फ्रेंड्स, एक अक्षर कैपिटल और वन टू थ्री और बाद बाकी छोटे at the rate special character वगैरह जो भी आपने पासवर्ड बनाया हो वो आप यहाँ पे डाल दीजिए। उसके बाद आप इसे लॉगिन कर लीजिए। लॉगिन करने के बाद आपका कुछ इस टाइप से इंटरफेस रहेगा, लॉगिन सक्सेसफुल यहाँ पे लिखा हुआ आ जाएगा। उसके बाद आप जैसे ही लॉगिन सक्सेसफुल ये लिखा हुआ आ जाए तो आपको यहाँ पे नीचे की साइड देख सकते हैं do not tried ये इस टाइप से लिखा आ रहा है, इस पर क्लिक कर देंगे तो ये हट जाएगा। अब यहाँ पे एक आईडी दिखाई दे रही है जो कि आपको डालनी है। जो आईडी कंप्यूटर में दिखाई दे रही है वही आईडी यहाँ पे कंट्रोल रिमोट डिवाइस वाले ऑप्शन पे यहाँ पे डाल देनी है। जैसे कि मैं यहाँ पे डाल देता हूँ एंटर रिमोट डिवाइस वाले पे यहाँ पे आपको क्लिक करना है। यहाँ पे वही आईडी डालनी है जो आपके कंप्यूटर में हो। यहाँ पे मैं इस पर क्लिक करता हूँ और वो आईडी डाल देता हूँ, जैसे ये zero nine three seven zero one three six eight, ये मैंने जैसे यहाँ पे टाइप कर लेता हूँ। टाइप करने के बाद नीचे की साइड एक कनेक्ट का बटन आ रहा है। कनेक्ट के बटन पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो आपका ये इसमें एक्सेप्ट के लिए मांगेगा। देख सकते हैं ये सैमसंग के मोबाइल का ये बता रहा है कि आपका जो स्क्रीन है वो उसमें एक्सेस हो जाएगी। आप इसे एक्सेस करना चाहते हैं तो उसे यहाँ पे एक्सेप्ट के बटन पर क्लिक कर दीजिए। एक्सेप्ट के बटन पर क्लिक करना जरूरी है, तभी वो कनेक्ट होता है। एक्सेप्ट के बटन पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो आपकी स्क्रीन जो है वो इसमें कनेक्ट हो जाएगी, एक्सेस हो जाएगी। अब यहाँ पे बात आती है कि हम इसे लैंडस्केप में कैसे करें। लैंडस्केप में करने का बहुत आसान तरीका है। यहाँ पे आपको ऑटो रोटेशन का जो ऑप्शन है वो इनेबल कर देना है। जैसे कि मेरा यहाँ पे इनेबल है। ऑटो रोटेशन से आप जैसी भी स्क्रीन जैसे पोर्ट्रेट से लैंडस्केप में करेंगे तो वो सही तरीके से यहाँ पे आ जाएगी। अब आप आसानी से यहाँ पे कुछ भी करिए, यहाँ पे जो जो भी चीज़ आप ओपन करते हैं तो आप का सक्सेसफुली वो ही देख सकते हैं। यहाँ पे मैं माउस का कर्सर यहाँ पे घुमा रहा हूँ, यहाँ राइट क्लिक है, राइट क्लिक करके जैसे रिफ्रेश करना है तो लेफ्ट क्लिक वाला जैसे माउस में हो जाता है सब फंक्शन, बिल्कुल वैसे के वैसे ही इसमें आपको चलेगा। आप इसे एक्सपीरियंस लीजिए और मुझे बताइए कि आपको ये वीडियो कैसा लगा। इस वीडियो से रिलेटेड अगर आपको और भी कोई कुछ भी परेशानी है तो मुझे comment बॉक्स में बताएं, मैं आपकी पूरी हेल्प करूँगा। ठीक है फ्रेंड्स, उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक करें, comment करें और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.